हाई एब्रीवन वेलकम तो आवर चैनल मानिंग टेकनिकल आज हम लुख संदेशल वीडियो सेरीज की 10th वीडियो में दिसकस करने वाले हैं General Procedure for Blasting in Underground Coal Mines Blasting Operation, Drilling Operation के बाद किया जाता है तो इस वीडियो में हम सिर्फ Blasting Operation के बात करेंगे तो सबसे पहले होल को scrapper दवारा साफ करेंगे उसके बाद crack detectors की मदद से होल में crack की जाच करेंगे अगर होल में क्रैक रहता है तो उस होल के अंदर बारूत नहीं डालेंगे उसके बाद होल से 18 मीटर रेडियस तक गैस की चांच करेंगे उसके बाद अगर CCM यानि कोल कटिंग मसीन का परियोग हुआ है तो ये देखेंगे कि होल की लंबाई मसीन कट की लंबाई से 15 सेंटीमेटर कम है या नहीं फिर होल की दिसा यानि direction चाल और sides में चिनित कर देंगे उसके बाद होल की charging करेंगे यानि होल में बारूत भरेंगे direct initiation या फिर inverse initiation जो suitable है उस method से होल की charging करेंगे उसके बाद होल में stemming material यानि गोल अमाटी को भरेंगे उसके बाद होल से 18 मिटर की radius तक चाल, साइट्स और फ्लोर्स में पानी स्प्रे या फिर stone dusting करेंगे फिर सभी workers को warning देंगे और दूसरे तरफ से प्रवेश को fence कर देंगे उसके बाद short firing cable को face तक बिछा देंगे और फिर होल से 18 मिटर रेडियस तक गैस की जाँच करेंगे उसके बाद सारे होल के सारे detonators को एक साथ जोड़ देंगे उसके बाद circuit continuity test करेंगे और फिर इस circuit को short firing cable के साथ जोड़ देंगे सभी workers को shelter लेने के लिए एक बार warning देंगे उसके बाद हम खुद shelter लेंगे और फिर warning देंगे उसके बाद short firing cable को exploder से जोड़ देंगे और फिर एक बार चिला कर warning देंगे और at last hole को blast कर देंगे और अगर blast नहीं होता है तो फिर दुबार try करेंगे blast करने के कुछ समय बाद blast हुवी जगह पर जाएंगे और supports की चांच करेंगे और जहां dressing की ज़रूरत है वहां dressing करवा देंगे और फिर उस जगह को support किया जाएगा और फिर एक all clear sign देंगे जिससे सभी workers अपना काम दुबारा सुरू कर सके आज के लिए बस इतना ही अगले Sunday special video अगले Sunday को if you like this video please hit the like button and share this video if you have any query or suggestion then please comment and please subscribe our channel till then Jai Hind Jai Bharat